हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कॉमर्स से पढ़ाई करके आप क्या-क्या बन सकते हैं। अगर आपने क्लास टेंथ के बाद कॉमर्स स्ट्रीम चुनी थी, कॉमर्स के सब्जेक्ट पढ़े थे, तो आपके पास क्या-क्या career option है। इस वीडियो में आपको गवर्नमेंट जॉब्स के बारे में बताऊंगा। प्राइवेट में भी बहुत सारी जॉब्स आप कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों इस वीडियो में हम सिर्फ गवर्नमेंट जॉब्स के बारे में बात करेंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट के कमेंट आते हैं कि कॉमर्स से पढ़ने के बाद क्या-क्या कर सकते हैं गवर्नमेंट जॉब में। तो अगर आपके भी मन में ये सवाल आता है, आपको जानना है कि गवर्नमेंट सेक्टर में कौन-कौन सी जॉब होती है जो कि commerce student कर सकता है, जो कि एक commerce student बन सकता है, तो दोस्तों आपको ये वीडियो अंत तक जरूर देखना चाहिए। मेरा नाम है आयुष और आप देख रहे हैं Ayush Arena YouTube channel. अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो देखो गाइस, इस वीडियो में आपको जो भी ऑप्शंस बताऊंगा उसमें बहुत सारे ऐसे कि जो आप क्लास ट्वेल्व के बाद भी कर सकते हैं और बहुत सारे ऐसे हैं जो कि आपको ग्रेजुएशन करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप वो चीज़ बन सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। देखो गाइस, सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं टीचिंग के career option से। अगर आपका इंटरेस्ट है टीचिंग के फील्ड में अपना करियर बनाना, तो दोस्तों आप टीचर बन सकते हैं। अगर आपने कॉमर्स स्ट्रीम से पढ़ाई की है तो दोस्तों आप कॉमर्स में ही किसी सब्जेक्ट के टीचर बन सकते हैं। आप चाहे तो अकाउंट्स के टीचर बन सकते हैं, या फिर आप चाहे तो इकोनॉमिक्स, बिजनेस स्टडीज, या फिर जो भी आपका मन पसंदीदा सब्जेक्ट है, जो भी आपको पढ़ाना अच्छा लगता है, अगर आप इस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो दोस्तों आप टीचिंग फील्ड में जा सकते हैं। आप चाहे तो स्कूल में पढ़ा सकते हैं, आप चाहे तो कॉलेज में भी पढ़ा सकते हैं। लेकिन दोस्तों कॉलेज में पढ़ाने के लिए आपको ग्रेजुएशन कंप्लीट करनी पड़ेगी, पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट करनी की, उसके बाद आपको पीएचडी या फिर नेट क्वालिफाई करना पड़ेगा। तो सबसे पहला career option हो गया टीचिंग के फील्ड में। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको डिफेंस के फील्ड में अपना करियर बनाना है तो दोस्तों आप डिफेंस में भी जा सकते हैं, आप नेवी में जा सकते हैं, आप आर्मी में जा सकते हैं, आप एयरफोर्स में जा सकते हैं। यानी कि इन तीनों में से किसी में भी आप अपना करियर बना सकते हैं अगर आप एक कॉमर्स के स्टूडेंट हैं तो। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको प्रशासन में जाना है, यानी कि आप पुलिस डिपार्टमेंट ज्वाइन करना चाहते हैं, तो दोस्तों आप एक commerce student होकर पुलिस डिपार्टमेंट भी ज्वाइन कर सकते हैं। पुलिस में भी बहुत तरह की जॉब होती है। आप पुलिस कांस्टेबल बन सकते हैं, जो कि आप क्लास 12 पास करने के बाद ही बन सकते हैं। अगर आपको और हायर पोस्ट चाहिए तो दोस्तों आपको अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करनी पड़ेगी, आप पुलिस सब इंस्पेक्टर बन सकते हैं। अगर आपको और बड़ा नाम कमाना है तो दोस्तों आप IAS Officer बन सकते हैं, आप IPS officer बन सकते हैं। इसके लिए आपको यूपीएससी का एग्जाम देना पड़ेगा। इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाई तो आप देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आप रेलवे में जॉब पाना चाहते हैं तो रेलवे में भी बहुत तरह की वैकेंसीज आती रहती हैं। आप रेलवे में स्टेशन मास्टर बन सकते हैं, आप रेलवे में टीटी बन सकते हैं, आप रेलवे में Loco pilot बन सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत तरह की जॉब होती है रेलवे में जो कि एक commerce student कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों अगर आपको सेंट्रल गवर्नमेंट में जॉब चाहिए तो दोस्तों आप एसएससी के थ्रू बहुत तरह की जॉब पा सकते हैं। अगर आप क्लास ट्वेल्व के बाद ही गवर्नमेंट जॉब पाना चाहते हैं तो दोस्तों आपको SSC CHSL का एग्जाम देना चाहिए। इसके अलावा अगर आपको और अच्छी सैलरी वाली जॉब चाहिए तो दोस्तों आप SSC CGL का एग्जाम दीजिए।
अगर आपका SSC CGL अच्छी रैंक से निकल जाते हैं तो दोस्तों आपको बहुत अच्छी सैलरी की जॉब मिलेगी और इसमें आपको तमाम तरह की सुविधाएं भी मिलेंगी। इसके अलावा दोस्तों आप स्टेनोग्राफर बन सकते हैं। इसके अलावा SSC GD का एग्जाम देके आप इसमें भी पैरामिलिट्री फोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। अब हम आपको और भी कुछ बेहतरीन career option के बारे में बताने वाले हैं, तो दोस्तों आप वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिए। अगर आपको इन सब में अपना करियर नहीं बनाना, आपको किसी और फील्ड में अपना करियर बनाना है तो दोस्तों आप बैंकिंग सेक्टर में जा सकते हैं। जी हाँ, one of the best career option banking sector. बहुत तरह की गवर्नमेंट बैंक होती है, उसमें दोस्तों आप जॉब पा सकते हैं। आप IBPS के एग्जाम दे सकते हैं, आप SBI के एग्जाम दे सकते हैं, आप बैंकिंग में PO के तौर पर काम कर सकते हैं। दोस्तों आप बैंक में क्लर्क बन सकते हैं, इसमें भी बहुत अच्छी सैलरी मिलती है और बैंकिंग की तरफ से आपको बहुत तरह की सुविधाएं भी मिलती हैं। अगर आपको इन सब फील्ड में करियर नहीं बनाना, आप चाहते हैं लॉ के फील्ड में अपना नाम बनाना, तो दोस्तों आप लॉ के फील्ड में भी आप बहुत अच्छा करियर बना सकते हैं एज अ commerce student. दोस्तों आप लॉयर बन सकते हैं। जी हाँ, बहुत सारे स्टूडेंट के मन में डाउट होते हैं कि कॉमर्स से पढ़ाई किए तो लॉयर बन सकते हैं। जी हाँ, आप बिल्कुल लॉयर बन सकते हैं। आप चाहे तो एडवोकेट बन सकते हैं। लॉयर अलग होता है, एडवोकेट अलग होता है। आप चाहे तो आप कुछ टाइम अगर आपको एक्सपीरियंस हो जाते तो दोस्तों आप जज भी बन सकते हैं। आप स्टार्टिंग में सिविल कोर्ट के जज बनेंगे, फिर हाई कोर्ट के जज बनेंगे, उसके बाद दोस्तों आप सुप्रीम कोर्ट तक भी जा सकते हैं। कहने का मतलब है कि इसमें भी बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। हमने इतने सारे career option के बारे में आपको बताया। अब हम कुछ ऐसे career option के बारे में जानने वाले हैं जिसमें दोस्तों कंपटीशन कम है। अगर आप थोड़ी सी मेहनत कर दोगे तो दोस्तों बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। हो सकता है पहली बार में ही सिलेक्शन हो जाए। लेकिन दोस्तों अगर आप इस वीडियो को अभी तक देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिए। एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि मैंने जितने भी career option के बारे में बताया है सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वो जाके वीडियो देख सकते हैं या फिर आप हमारी वेबसाइट पे भी जा सकते हैं। गूगल पे जाके सर्च कीजिए how to become in India dot in, Ayush Arena website मिल जाएगी। बहुत सारे आर्टिकल हैं, जो भी मैं सब कुछ आपको बताने वाला हूँ सबसे रिलेटेड आर्टिकल है। आप नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिए, सर्च बॉक्स मिलेगा, आपको जो भी जानना है, बैंकिंग के बारे में जानना है, जज के बारे में जानना है, लॉयर के बारे में जानना है, सीआईडी के बारे में जानना है, जो भी चीज़ आपको जानना है वहाँ पे सर्च करेंगे, उससे रिलेटेड आर्टिकल आ जाएगा। सब कुछ वहाँ पे पूरे डिटेल में बताए कितनी सैलरी होती है, क्या प्रोसेस है, क्या करना होगा। तो एक बार आप हमारी वेबसाइट पे जरूर जाइएगा। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं कुछ ऐसे career option के बारे में जिसमें दोस्तों कंपटीशन थोड़ा सा कम है। देखो गाइस, सबसे पहले तो आप एलआईसी में job kar sakte hain। जी हाँ, एलआईसी में बहुत तरह की जॉब होती है, आप एलआईसी में जा सकते हैं, इसमें कंपटीशन कम है। पढ़ाई तो आपको करनी पड़ेगी लेकिन कंपैरेटिवली थोड़ा सा आपके लिए ईजी हो सकती है। इसके अलावा दोस्तों आप आरटीओ ऑफिस में job kar sakte hain। आरटीओ ऑफिस में भी बहुत तरह की जॉब होती है, तो दोस्तों आप आरटीओ ऑफिस में job kar sakte hain। इसके अलावा आप चाहे तो वीडियो बन सकते हैं, यानी कि ग्राम विकास अधिकारी आप बन सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप चाहे तो सीआईडी ऑफिसर बन सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप चाहे तो इनकम टैक्स ऑफिसर बन सकते हैं, आप सीबीआई डिपार्टमेंट में जॉब पा सकते हैं, आप आईबी ऑफिसर बन सकते हैं यानी कि इंटेलिजेंस ब्यूरो। इसके अलावा दोस्तों आप ट्रैफिक पुलिस बन सकते हैं। जी हाँ, ट्रैफिक पुलिस की भी जॉब बहुत अच्छी होती है। इसके अलावा दोस्तों आप चाहे तो पटवारी बन सकते हैं, Tehsildar बन सकते हैं, लेखपाल बन सकते हैं। कहने का मतलब है कि बहुत सारे career option है commerce student के लिए। तो सबसे पहले आपको डिसाइड करना है कि आपको क्या बनना है, आपको किस फील्ड में अपना करियर बनाना है, उस अकॉर्डिंग दोस्तों उसकी तैयारी करनी है। मैंने आपको इतने सारे गवर्नमेंट जॉब्स के ऑप्शन के बारे में बताया। हो सकता है कि मुझसे कुछ छूट गया, क्योंकि दोस्तों सब कुछ एक साथ बताना पॉसिबल नहीं है, कुछ ना कुछ छूट ही जाएगा। अगर आप कोई और career option के बारे में जानते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, और कमेंट करके एक और चीज़ बताइए कि आप इनमें से क्या बनना चाहेंगे, आप किस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहेंगे। आप जिस भी फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइए ताकि और भी लोगों को पता चले। उसके साथ साथ आपको जिसके बारे में जानना है, मान लीजिए कि आप आरटीओ ऑफिस में जॉब पाना चाहते हैं, आप सीबीआई ऑफिसर बनना चाहते हैं, इनकम टैक्स ऑफिसर बनना चाहते हैं, तो इसके ऊपर मैंने वीडियो तो बनाया है ऑलरेडी, अपने वेबसाइट पे आर्टिकल भी लिखा है जिसमें आपको पूरा सब कुछ डिटेल में बताया, कितनी सैलरी होगी, कौन सा एग्जाम देना पड़ेगा, कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताए। इसलिए एक बार हमारी वेबसाइट पे भी जरूर जाइएगा, गूगल पे जाके सर्च कीजिए how to become in India, वहाँ पे बहुत सी इंपॉर्टेंट आर्टिकल आपको मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना चाहते हैं तो उसमें आपको जीके और करंट अफेयर्स बहुत अच्छा होना ज़रूरी है। इसीलिए हम अपने Telegram चैनल पे डेली जीके करंट अफेयर्स से रिलेटेड क्वेश्चन पूछते रहते हैं। इतना ही नहीं, हर एक संडे आपका टेस्ट भी होता है, क्विज टेस्ट होता है, बहुत सारे स्टूडेंट अप्लाई करते हैं। आप भी अप्लाई कीजिए, ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको पता चल सके आपको कितनी जानकारी है, आप में कितनी इंप्रूवमेंट हो रही है। दोस्तों इस चीज़ का फ़ायदा आपको फ्यूचर में ज़रूर मिलेगा, इसलिए आप हमारे Telegram चैनल से भी ज़रूर जुड़िए और इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ, ताकि और भी लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया था तो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी ने इस वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।